बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से ठीक ठाक होंगे, ज़बरदस्त होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो kitchen के काम करते करते हमें छोटी छोटी हेजिटेशन तो आती हैं, इनका इन प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी तो निकाला जा सकता है, बशर्ते कि आप इस इनको सॉल्व करने में, इनका सोल्यूशन निकालने निकालने में कितनी डिटर्मिनेशन रखते हैं। चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये वायर जो हमें बाज़ दफ़ा बहुत तंग करती हैं, इधर उधर बिखरी रहती हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ की हो, जूसर की हो या वो इस तरह ग्लू गन की हो या कोई भी हो। तो इनको आपने करने के इनको रोल करके पोनी चढ़ा लेनी है इनके ऊपर, और एक थोड़ा सा ऊपर से इसको आपने सिरा ऊपर निकाल देना और इसको किसी भी नील के साथ किसी भी जगह पे आपने इसको हैंग कर देना है जो आपकी पहुंच में हो। अब यह देखो मैंने यहाँ पे इसको हैंग कर दिया और किसी वक्त भी मैं इसको पिक कर सकती हूँ जब भी मुझे इसकी ज़रूरत हो। तो चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया मेरा ये जो क्लॉथ बैग होते हैं जो कपड़े के आ रहे हैं आजकल, इसको इनको लेकर है। ये अक्सर घरों में आ जाते हैं और हर घर में तकरीबन ये मौजूद होते हैं। इनको दो इंच का मैंने मार्जिन छोड़कर इसको मैंने इसकी कटिंग कर ली है इस तरीके से। कुछ ये इस तरीके से हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो रहा है। ये देखें, ये एक मैंने कार्डबोर्ड का पीस ले लिया है और इसको आपने इसकी मेजरमेंट करके उसी हिसाब से आपने इसकी कटिंग कर लेनी है। ये देखें इस तरीके से ये जितना हमारा पीस एक साइड पे निकला था ना, उसी हिसाब से मैंने इसकी कटिंग की है, उतनी मैंने इसको चौड़ाई रखी है और इसकी विड्थ मैंने वैसे ही रखी है जैसे ये इसकी थी, इसी हिसाब से मैंने इसकी ये देखें विड्थ रखी है और जितनी इसकी लेंथ थी थैले की उतनी मैंने इसकी लेंथ रखी है पीस की। अभी मैंने इसको ग्लू गन के अच्छे से चिपका दिया, इसको पक्का कर दिया। जब अब ये हिलेगा नहीं, एक ज़बरदस्त एक ऑर्गेनाइज़र हमारा बनकर तैयार हो चुका है जो हमारे बहुत सारे काम समेटेगा। चलिए तो देखते हैं कि हमारे हम इसका यूज़ कैसे ले सक ले सकते हैं और कहाँ हम इसको यूज़ करेंगे, हमारे लिए ये कितना हेल्पफुल होगा। ये मैंने दो हैंगर इसमें डाल लिए हैं। अब मैं इसको अपनी अलमारी में हैंग कर दूंगी दोनों को। चाहे तो आप इस राड में, में से में से भी दोनों को, क्योंकि वो हैंडल लगे हुए हैं थैले को, हैंडल इसमें से गुजार सकते हैं, लेकिन मैंने तो इसमें हैंगर डाल लिए हैं दोनों में। देखना ये कितने सा हमारे काम आएगा और कितने हमारे ये कपड़े समेटेगा। इस तरीके से आपने इसको हैंग कर देना है। और अक्सर ये जो टावल होते हैं ना हमारे, वो इधर उधर बिखरे रहते हैं अलमारी में रखे तब भी इनकी तह खुल जाती है, तो मैं इसको अक्सर ना रोल करके रखती हूँ। तो मैंने इनको रोल करके अब इसके अंदर रखना है और जब भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी यहाँ से आराम से मैं इनको पिक कर लूँगी। ये देखें इस तरीके से इसमें पाँच से छः टावल आ सकते हैं, इतनी स्पेस है इसमें। ये देखें अब ये देखें ना कितनी जगह ये हमारी अलमारी में, अगर मैं वैसे रखते, इसको तय लगा के रखते या वैसे ऐसे भी रखते तो काफ़ी जगह इसने घेरनी थी और इसकी ये रोलिंग भी खुल जानी थी। अब तो इसने जगह भी कम ली है, बहुत कम स्पेस ली है इसने, और इसकी अब रोलिंग भी नहीं खुलेगी। जब भी मुझे इसकी इनकी ज़रूरत पड़ेगी मैं यहाँ से पिक कर लूँगी। है ना कितना यूज़फुल आइडिया। अब ये देखें मैं इसके नीचे भी अलमारी के इसके नीचे भी मुझे स्पेस मिल गई और यहाँ पे मैं अपने कुछ भी रख सकती हूँ, अब जितना मर्ज़ी मैं सामान अब नीचे रखूँ, काफ़ी स्पेस मुझे नीचे भी इसके मिल चुकी है। ये देखें, उम्मीद करती हूँ मेरा आइडिया आपको पसंद आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। हम, हम एक ज़बरदस्त हम ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। ये जो घी वाले डिब्बे होते हैं ना, इनका भी जो काफ़ी हार्ड होते हैं, इनका जो गत्ता होता है काफ़ी हार्ड होता है, मजबूत होता है। तो मैंने दो दो इंच का मार्जिन, ये देखिए इस तरीके से मैंने हर साइड से इसका दो दो मार्जिन इंच का मार्जिन रख के ना इसकी मार्किंग कर ली है। आपने भी ऐसे ही कर लेना है, ये इस तरीके से यहाँ पे भी आपने दो इंच का मार्जिन रख के कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने दूसरी साइड से भी अभी आपको दिखाया है, वैसे ही हर साइड पे मैंने इसको दो इंच का मार्जिन रख के इसकी मार्किंग की है। अब मैंने इसको इस तरीके से इनको लाइन लगा ली ताकि हमारी कटिंग में आसानी हो और सीधी कटिंग हो जाए इसकी। अब सीज़र की मदद से आप इसको आसानी की, छुरी की तेज़ छुरी हो तब भी आसानी के साथ आप इसको काट सकते हैं। ये देखिए इसको आपने यहाँ तक दो इंच तक छोड़ के आपने इस तरीके से इसकी कटिंग कर लेनी है, जहाँ जहाँ पे हमने इसकी मार्किंग की है। ये इतना ज़बरदस्त ऑर्गेनाइज़र बनेगा, अगर बाज़ार से इस तरह के हम ऑर्गेनाइज़र लेने जाएँ ना तो बड़े एक्सपेंसिव होते हैं। तो ज़ाहिर है हर हमने चीज़ें तो अपनी kitchen में ऑर्गेनाइज़र करके organize करके रखनी ही होती हैं, तो उनके लिए हमें ऑर्गेनाइज़र भी चाहिए। तो हम क्यों ना घर में जुगाड़ लगा के इस तरह के ज़बरदस्त से ऑर्गेनाइज़र तैयार कर लें, और ये लगते भी नहीं हैं कि ये किसी इस तरह की चीज़ से हमने बनाए हैं। अब जब मैं इसको तैयार करूँगी तो आप यकीन मानिए बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये मैंने घी वाले डब्बे से बनाया है। ये देखिए इस तरीके से आपने इसी तरीके से कुछ इसकी कटिंग करनी है जैसे ये मैंने की है। इनको आपने अंदर की तरफ फोल्ड कर देना, उतारने की ज़रूरत नहीं है, ये और पक्के हो जाएंगे। अब हमें एक शीट चाहिए। ये देखें ये बिल्कुल सिंपल शीट है, आप कोई अखबार वगैरह या कोई कपड़ा भी ले सकते हैं, शाइनिंग वाला कपड़ा हो तो वो भी आप ले सकते हैं, तो ज़बरदस्त लगेगा। इसी हिसाब से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। ये देखें अब मैंने इसको ग्लू गन से इसको पक्का कर लूँगी। ये आम सादा कागज़ है और कुछ नहीं है, ये जो मैं इसके इर्द गिर्द लगा रही हूँ। ये सिंपल मुझे मिल गया था तो मैंने कहा ये बेहतर रहेगा, अच्छा लगेगा।
ये देखिए इस तरीके से मैंने इस कुछ इस तरीके से इसको बराबर कर लिया। बराबर करके यहाँ पे मैं इसको ग्लूज लगा के इसको ना पक्का कर लूँगी, ताकि ये इसकी जो ना वो तह खुले ना, अच्छे से ये पक्का हो जाए हमारा। ये देखें इस तरीके से इसको पक्का कर लें। आप यहाँ पे कोई भी शाइनिंग वाला कपड़ा लगा सकते हैं, ज़बरदस्त लगेगा। या कोई भी आप जो गिफ्ट पैक हो के ऊपर जो शीट होती है ना, गिफ्ट, गिफ्ट पेपर जो होता है वो भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए हर साइड पे मैंने ग्लू लगा के इसको ना अच्छे से ग्लू गन से लगा के ये अच्छे से मैंने गम लगाया, लगा के इसको अच्छे से मैंने पक्का कर लिया है। अब ये खुलने वाला नहीं है। अब शीट को भी आपने इसी तरीके से ये नीचे से सिर्फ आपने इसके कोने काटने हैं ताकि हमें फोल्डिंग में आसानी हो। बाकी साइड से आपने कहीं से भी कोई कटिंग नहीं करनी, इसी तरह हम इसकी फोल्डिंग करेंगे। और हम इसका यूज़ कहाँ लेंगे, वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। ज़बरदस्त तरीके से बताऊंगी कि इसका यूज़ क्या, आप खुद देख के हैरान रह जाएंगे कितना ज़बरदस्त यूज़ है इसका। तो पूरी फुल वीडियो वॉच कीजिएगा, तभी आप इस तरह की चीज़ें बना सकते हैं। इनको इस तरह की चीज़ें लेकर अगर आप फुल वीडियो वॉच नहीं करेंगे तो फिर आपको पता नहीं चलेगा कि जी हमने किस कैसे बनाया है। फुल वीडियो वॉच करेंगे तो आप फिर ही आप जो चीज़ों को सही तरीके से अप्लाई कर सकेंगे। ये देखिए इस तरीके से सारी साइडों से आपने इसको पक्का कर लेना है ग्लू से, जैसे ये मैं कर रही हूँ। इसको अपने अंदर वाली साइड पे इस तरह फोल्ड करके यहाँ पे भी आपने गम लगा लेनी है और दूसरी साइड पे भी आपने इसको पक्का करके उधर आपने इसके गम लगा लेनी है। ये एक ज़बरदस्त हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो चुका है। और यहाँ पे हमने जिसके कॉर्नर कटिंग की थी वहाँ पे भी आपने इसको गम लगा के इसको यहाँ से अच्छे से पक्का कर लेना है। इसको अंदर की तरफ आप यहाँ से भी फोल्ड कर दीजिए। ये देखें कि ये कुछ इस तरीके से बनकर रेडी हुआ है। अब हम इसका इस्तेमाल कहाँ लेंगे, कैसे लेंगे, तो अब मैं अभी बताती हूँ। ये देखिए अब ये kitchen में आप कहीं भी रखें तो ये आपके बुरा नहीं लगेगा, अच्छा लगेगा। ये देखिए मैंने मेरे पास कुछ स्पाइसेस पड़े थे तो वो मैं जब एक उठाती थी तो दूसरा गिर जाता था। अब मैंने इसमें organize कर ली हैं, अब ये गिरने वाले नहीं हैं। जब भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी एक ही जगह से मैं इनको पिक कर लूँगी और वहाँ दोबारा वापस रख लूँगी यूज़ करके। ये मेरे लिए कितना इजी हो गया है, आसान हो गया है। देखिए ये छोटे-छोटे जुगाड़ लगा के हम अपनी लाइफ को कितना आसान बना सकते हैं, अपने पैसे की कितनी बचत कर सकते हैं।
और ये देखें, अपने kitchen को organize भी कर सकते हैं ज़बरदस्त तरीके से। पड़ा हुआ भी अच्छा लगेगा। आप इसको काउंटर पे रखें, चाहे जहाँ भी आप रखें, बुरा नहीं लगेगा, अच्छा लगेगा। आप ये जो हमारा दूसरा पीस बच गया था ना, इससे भी हम छोटा सा एक ऑर्गेनाइज़र तैयार करेंगे, देखते जाइएगा। इसको जो जो पीस इसके जो खुल गए थे ना, ओपन हो गए थे, इनको हमने बाइंड कर लिया है इसको ग्लू से। इसी तरीके से आपने इसको बाइंड कर लेना है। ये देखें, इसको मैंने अब नीचे से टेप लगा के इसको अच्छे से पक्का कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर ग्लू लगाते तो फिर खुल जाना था। इसमें एक दूसरे के ऊपर रखने के लिए जगह नहीं थी, ये छोटा था, इसलिए मैं इसको टेप लगाकर इसको पक्का कर रही हूँ इस तरीके से। ये देखो मुझे कुछ इस तरीके से हमारा ये भी organize बनकर रेडी हो चुका है। अब ये हमारे किस काम आएगा, हम इसका यूज़ कहाँ लेंगे, ये भी मैं आपको बताती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये मेरे आज के आइडियाज़ ऑर्गेनाइज़र जो मैं जो भी मैंने बनाए हैं, tips दिए हैं, hacks दिए हैं, आपको पसंद आए होंगे। अगर ज़रा भी आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।